Hello guys, in this video we will learn how to configure Geonode proxies to AdsPower Anti-Detect browser. ठीक है, इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें कवर करेंगे कि आप geonode proxies को, चाहे वो प्रीमियम proxies हैं, रेजिडेंशियल proxies हैं, कुछ कोई भी प्रॉक्सी हो, किस तरह से आप AdsPower anti detect browser से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ठीक है, geonode की proxies को इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, छोटी से छोटी चीज़ हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम geonode की प्रॉक्सी किस तरह से हमें बाय करनी है, हम सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे साइन अप का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको जाना है geonode डॉट कॉम पे। इसके बाद आपको साइन अप बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद साइन अप बटन पे क्लिक करने के बाद आप अपने अकाउंट में साइन अप करेंगे। तो यहाँ पे मैं कोई भी एक ईमेल आईडी ले लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं पासवर्ड दूंगा और गेट स्टार्टेड पे मैं क्लिक कर दूंगा। ठीक है, इसके बाद आपको एक कंफर्मेशन मिल जाएगी, आपको वहाँ से वेरीफाई करना है। तो मैं अपने जीमेल अकाउंट में जाता हूँ और यहाँ से अपना जो अकाउंट है उसको वेरीफाई कर लेता हूँ जीमेल आईडी को। ठीक है, यहाँ पे मेरे पास ये geonode का एक वेरिफिकेशन मेल आ चुका है, मैं इसको ओपन करूँगा। ठीक है, इसको एक बार ओपन हो जाने देते हैं। यहाँ पे मैं वेरीफाई माय ईमेल एड्रेस पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे हमारा ये टैब में ओपन हो जाएगा। कंटिन्यू टू डैशबोर्ड। ठीक है, अब इसमें ये पूछ रहा है सेलेक्ट योर मेन केस, तो मैं यहाँ पे कुछ भी दे देता हूँ, कोई भी ऑप्शन ले लेता हूँ, जैसे मान लो मार्क ऑनलाइन एड्स में ले लेता हूँ। नेक्स्ट, और how are you going to use our solution, integrate use it, complete. ठीक है, गेट स्टार्टेड। इसके बाद यहाँ पे आपको ये ऑप्शंस मिल रहे हैं, ठीक है। अब आपको देखना है कि आपको कौन सा प्रोडक्ट बाय करना है। जैसे कि ये प्री, प्रीमियम proxies यहाँ पे मिल रही है फोर डॉलर्स, ठीक है, में आपको वन जी बी का डेटा यहाँ पे आपको मिलता है। इसी तरह से यहाँ पे डेडिकेटेड रेजिडेंशियल हैं, अनलिमिटेड मिक्स्ड हैं, अनलिमिटेड रेजिडेंशियल हैं, ये 99 का प्लान है। तो ये आपको डिफरेंट डिफरेंट आपको प्रोडक्ट मिलते हैं। आपको जो भी सूटेबल लगता है आप अगर उसको परचेस करना है तो आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है, उसी प्रोडक्ट के सामने गेट स्टार्टेड। इसके बाद यहाँ पे आप जीबी सेलेक्ट करेंगे, कितने गीगाबाइट का आपको परचेस करना है, तो यहाँ पे आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे बढ़ते जाएंगे। उसी हिसाब से यहाँ पे ये जो आपका जो अमाउंट है ये भी बढ़ता जाएगा, ठीक है, पर जीबी का। जैसे अभी फाइव का यहाँ पे फाइव जीबी का ट्वेंटी डॉलर्स का है। अगर मैं इसको फिर से प्लस पे सिक्स जीबी करता हूँ तो यहाँ पे फोर डॉलर पर जीबी का यहाँ पे प्लान है, ठीक है। तो वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ले सकते हैं। इसके बाद आप करेंगे कंटिन्यू टू चेकआउट पे क्लिक। कंटिन्यू टू चेकआउट पे आप अगर क्रिप्टो से करना चाहते हैं तो आप क्रिप्टो करेंसी के थ्रू, क्रिप्टो वॉलेट के थ्रू कर सकते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। आप न्यू एड कार्ड ऐड करेंगे और यहाँ से आप अपना जो परचेज है उसको आप कर सकते हैं, ठीक है, कंफर्म पेमेंट पे। अब मैं यहाँ से इसको लॉग आउट करता हूँ और जो मेरा मेन अकाउंट है geonode का, वहाँ से मैंने अपनी प्रॉक्सी भी बाय की हुई है, तो मैं उसमें अब लॉगिन कर लेता हूँ और अब आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम geonode की प्रॉक्सी को <coughs> एड्स पावर जो antidetect browser है उसमें किस तरह से हमें कॉन्फ़िगर करना है, ठीक है। तो मैं अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा ये मैंने ये बाय किया हुआ है, यहाँ पे आ रहा है ओन, ठीक है, ओन्ड आया हुआ है। अब यहाँ पे मैं चलते हैं, हम यहाँ पे चलते हैं व्यू व्यू प्रोडक्ट पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जो मेरी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जैसे यूज़र नेम, पासवर्ड और होस्ट आईपी, ठीक है। इसको मैं, ये जो पार्ट है इसको मैं ब्लर कर रहा हूँ, ठीक है, security पर्पस पर्पसेस के लिए। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे होस्ट, HTTP, socks five, यहाँ पे कुछ आपको ऑप्शंस मिलेंगे। होस्ट का ऑप्शन मिलेगा, टेस्ट प्रॉक्सी कनेक्शन मिलेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको Proxy Configuration का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे सेशन टाइप में रोटेटिंग और स्टिकी यहाँ पे दो ऑप्शन दिए हुए हैं। प्रोटोकॉल यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे ऑप्शंस दिखेंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे मेरी जो बैंडविड्थ है, अभी मैंने वन जी बी का प्लान लिया था, अभी मेरी पॉइंट ट्वेल्व जी बी मेरी ये कंज्यूम हुई है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, आपको कॉन्फ़िगर किस तरह से करना है, ठीक है। अब नीचे सबसे पहले नीचे आएंगे और मैं ये सारे कुछ ऑप्शंस हैं मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है।
यहाँ पे आपको ये ब्लैंक मिलेगा। ये मैंने कुछ आई पीज यहाँ पे मैंने ली थी और ये मैंने कुछ कंट्री टारगेटिंग की थी, इसलिए ये ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे कुछ आपको इस तरह का दिखेगा, नो डेटा येट, ठीक है। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, देखिए Proxy Configuration ऑप्शन में आपको सबसे पहले ये देखना है कि आपको किस तरह का सेशन चाहिए, ठीक है, रोटेटिंग चाहिए या स्टिकी चाहिए। यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है, a rotating proxy uses a new IP address for every request you make to the server, ठीक है। रोटेटिंग प्रॉक्सी में क्या होता है, वो हर बार आपको एक नई आईपी बदल के देगा, ठीक है। Example, for example, if you load a website with one IP then click on a link, the IP will automatically rotate, ठीक है। स्टिकी में वो स्टिल रिमेन सेम रहेगा, सेम रहेगी, उसमें कोई भी चेंज नहीं रहेगा, ठीक है। तो वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको रोटेटिंग रखना है या स्टिकी रखना है। इसके बाद हम नीचे आएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा आपको कि आपको एच टी टी पी या एच टी टी पी एस लेना है या सॉक्स फाइव लेना है, ठीक है। तो मान लो जैसे कि हमें लेना है सॉक्स फाइव, ठीक है, तो सॉक्स फाइव मैंने सेलेक्ट कर लिया है। आप चाहें तो अगर आपकी जिस तरह की रिक्वायरमेंट है आप वो यहाँ पे चूज कर सकते हैं, एच टी टी पी या एच टी टी पी एस लेना है या फिर सॉक्स फाइव लेना है। तो सॉक्स फाइव फॉर एग्जाम्पल मैं सॉक्स फाइव यहाँ पे ले रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा। अब बात आती है कि आपको किसी पर्टिकुलर कंट्री के लिए काम करना है, ठीक है। मान लो आपको यूनाइटेड स्टेट्स का कनेक्ट करना है अपना antidetect browser में, आपकी जो सॉक्स फाइव जो प्रॉक्सी है वो आपको antidetect browser में ऐड करनी है, ठीक है। यहाँ पे मैंने अपना antidetect browser भी ओपन किया हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम कंट्री सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, जो हमें टारगेट करना है। तो यहाँ पे मान लो मेरे को यूनाइटेड स्टेट्स करना है तो मैं यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स सेलेक्ट करूंगा। इसके बाद आप चाहें तो स्टेट्स भी ले सकते हैं, यहाँ पे सारे स्टेट्स आपको मिलेंगे यूनाइटेड स्टेट्स का, ठीक है, फ्लोरिडा, जॉर्जिया, ठीक है, सारे आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मान लो मेरे को टेक, टेक्सास लेना है तो मैंने यहाँ पे टेक्सास ले लिया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ये हाईलाइट नहीं होगा सिटीज़ का ऑप्शन, ठीक है। इसके बाद आपको पोर्ट में आना है, तो पोर्ट में आपको ये सारे पोर्ट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि हमने सॉक्स सॉक्स फाइव वाली जो जो टाइप है प्रॉक्सी वो हमने सेलेक्ट की हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं SOCKS five है ports in range of eleven thousand to eleven thousand ten, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसी रेंज में सारे पोर्ट्स आपको यहाँ पे विजिबल होंगे, इलेवन थाउजेंड से लेके इलेवन थाउजेंड टेन तक। तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद आप ऐड करेंगे, ठीक। अब ये हमारी जो प्रॉक्सी, ये जो हमारा जो टारगेटिंग है ये यहाँ पे हमारा आ चुका है, हमने क्रिएट कर चुका है, कर चुके हैं हम कंट्री टारगेटिंग। इसके बाद हमने जो पोर्ट लिया है वो इलेवन थाउजेंड का लिया है। अब हम नीचे स्क्रॉल करेंगे अब एंड पॉइंट्स में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखिए दिख रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने जो सेलेक्ट किया है सॉक्स फाइव, ये सॉक्स फाइव का ही यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। सेम चीज़ ये रोटेटिंग के लिए दिखा रहा है। अगर आपको रोटेटिंग प्रॉक्सी के लिए चाहिए तो आप यहाँ से अपना जो ये जो कोड है, ये अपनी जो होस्ट है वो आप यहाँ से कॉपी करेंगे। अगर आपको स्टिकी लेना है तो आप यहाँ से भी उसको कॉपी कर सकते हैं। तो हमने जो पोर्ट लिया था <coughs> यहाँ पे हमने इलेवन थाउजेंड लिया है, ठीक है। तो हम नीचे जाएंगे और ये वाला जो ये वाला जो पोर्ट है हम इसको यहाँ से कॉपी करेंगे, ठीक है। पूरा यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे, ठीक। पूरा हमने यहाँ से कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे हमारा काम खत्म हो जाता है। अब हम जाएंगे एड्स पावर, जो हमारा antidetect browser है, AdsPower anti detect browser, हम इसमें जाएंगे और हम जानेंगे कि किस तरह से हम अपनी जो ये जो आपकी रेजिडेंशियल प्रॉक्सी है, प्रीमियम रेजिडेंशियल प्रॉक्सी है, किस तरह से आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना है। आप कोई भी प्रॉक्सी हो, ठीक है, सेम ही मेथड है। तो यहाँ पे हम जाएंगे न्यू प्रोफाइल में। न्यू प्रोफाइल में आने के बाद हम यहाँ पे कोई भी हम नेम दे देंगे, जैसे कि आ, जैसे कि यूएस यूएसए टेस्टिंग, ठीक है, इस तरह से हम दे देंगे। इसके बाद यहाँ से ये वाला कोई ऑप्शन हमें नहीं लेना है, ठीक है। आपको फिर इसके बाद यहाँ पे अपना ब्राउज़र सेलेक्ट करना है, आपको सन सन ब्राउज़र लेना है या फ्लावर ब्राउज़र लेना है। तो मैं यहाँ पे ये लेता हूँ, सन सन ब्राउज़र मैं यहाँ पे लेता हूँ। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको फिर और ऑप्शन दिखेंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको कौन सा लेना है, विंडोज़ लेना है, मैक लेना है, लाइनक्स लेना है, एंड्रॉयड लेना है या आईओएस लेना है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे प्रोसीड कर रहा हूँ विंडोज़ के थ्रू, ठीक है। मेरे को डेस्कटॉप वर्जन लेना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी, कुकीज़ इनको एज it is रहने देना है। इसके बाद जो ये जो नेक्स्ट वाला जो फील्ड है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि किस तरह से आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे करना है, ठीक है। अपना जो कॉन्फ़िगरेशन कॉन्फ़िगरेशन है किस तरह से आपको करना है। तो प्रॉक्सी सेटिंग में यहाँ पे हमें कस्टम रखना है। इसके बाद यहाँ पे प्रॉक्सी टाइप, प्रॉक्सी टाइप में हमें यहाँ पे हमने सॉक्स फाइव सॉक्स फाइव हमने आ, लिया था, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सॉक्स फाइव सेलेक्ट किया है, तो हम यहाँ पे प्रॉक्सी टाइप प्रॉक्सी टाइप में सॉक्स फाइव ले रहे हैं, ठीक है। इसके बाद ये ऑप्शन हमें ब्लैंक छोड़ देना है, ठीक है, इसको टच नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपको होस्ट और पोर्ट का, ठीक। तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको यहाँ ये वाला जो होस्ट रिपोर्ट वाला जो ऑप्शन है, यहाँ से आपको ये पूरा कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये जितना ये जो हाईलाइटेड है ये हमें पूरा कॉपी कर लेना है। इसके बाद हम एड्स पावर में जाएंगे और हम इसको एज it is यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसने पोर्ट भी ले लिया है और हमारा जो होस्ट है वो भी यहाँ पे आ चुका है। अब नीचे फिर और ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिलते हैं, proxy user name, proxy password, ठीक है। तो यहाँ पे आपको geonode में ऊपर आप जाएंगे, सबसे ऊपर ही ये आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे मैं ब्लर कर रहा हूँ, ठीक है, security पर्पजेज के कारण, ठीक है, मैं यहाँ पे इनको ब्लर कर रहा हूँ ये वाला पार्ट। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएंगे, यूज़र नेम यहाँ से कॉपी करेंगे और इस वाले ऑप्शन में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे इसको। इसके बाद पासवर्ड भी यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक, इतना काम हो गया। इसके बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन है चेक प्रॉक्सी का, तो चेक करेंगे हम प्रॉक्सी को कि हमारी जो प्रॉक्सी है वो वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंट्री टेस्ट पास्ड, ये हमारा जो टेस्ट है वो पास हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो आईपी है वो ये है और कंट्री रीजन यूएस है, हमने यूएस के लिए क्रिएट किया था, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने जो क्रिएट किया था वो यूएसए टेक्सास का, टेक्सास का लिया था हमने। तो यहाँ पे वही ऑप्शंस यहाँ पे आ रहे हैं, रीजन टेक्सास, ठीक है, सिटी डैलास, ठीक। यहाँ पे इतना काम हो जाता है। अब हम नीचे आएंगे और देखेंगे कि कौन से ऑप्शंस हैं जो कि हम हमें लेने हैं, ठीक है। एडवांस वाले टैब में चलते हैं हम, इस वाले ऑप्शन पे। तो टाइम जोन को हमें इस एज it is रखना है, वेब आरटीसी को आप चाहें तो रिप्लेस भी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें रिप्लेस में आपको एक ऑप्शन ये मिलेगा कि आपकी जो वेब आरटीसी है वो इनेबल हो जाएगी और आपकी जो पब्लिक यहाँ पे ये दे भी रहा है, public IP will be replaced by proxy IP and local IP will be masked. आपकी जो लोकल आईपी है वो मास्क हो जाएगी और आपकी जो पब्लिक आईपी है वो रिप्लेस हो जाएगी प्रॉक्सी आईपी से, ठीक है। तो आप चाहें तो इसको डिसेबल भी रहने दे सकते हैं, आप चाहें तो इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद ये ऑप्शंस हमको नहीं, कोई भी ऑप्शन नहीं टच करना है। Fonts, canvas, web GL image, ये सारी चीज़ें हमें एज it is रखना है, ठीक है। इसके बाद हम और नीचे आएंगे, ठीक है, एक बार इसे पूरा लोड हो जाने देते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये ऑप्शंस आपको सारे एज it is रखने हैं। आप चाहें तो यहाँ पे अपना जो डिवाइस नेम है यहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हैं, रिफ्रेश करके यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। सेम चीज़ मैक एड्रेस को भी आप यहाँ पे रिफ्रेश करके चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे और आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है इन ऑप्शंस के साथ। इसके बाद आप न्यू फिंगरप्रिंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके कर देंगे, ठीक है, अब हमारा जो प्रोफाइल है वो कॉन्फ़िगर हो चुका है, हमारी जो आई जो प्रॉक्सी है वो कॉन्फ़िगर हो चुकी है। अब हम चेक भी करेंगे कि हमारी जो हमने जो प्रॉक्सी की जो कॉन्फ़िगर की है वो ठीक ठाक वर्क कर रही है, कर भी रही है, नहीं कर रही है। ठीक है, आप चाहें तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट डॉट वाला एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप जाके एडिट भी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे एडिट का एक ऑप्शन आएगा तो आप यहाँ पे सारी चीज़ें एडिट कर सकते हैं। तो अभी के लिए हम यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं और यहाँ पे हम ओपन पे क्लिक करेंगे। तो अभी ये ओपन हो रहा है। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लेगा, कुछ सेकंड्स का टाइम लेता है ये। ठीक है, ओपन हो जाने देते हैं, थोड़ी देर इसको वेट कर लेते हैं। ये हमारी टैब ओपन हो चुकी है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हमारा ये जो ब्राउज़र है ये ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको लोकेशन भी दिखा रहा है यूएसए टेक्सास, ठीक है, फोर्ट वर्थ, और ये सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको शो कर रहा है। इसके बाद आप अपना जो भी आपका जो वर्क है आप यहाँ पे अपना न्यू टैब ओपन करके स्टार्ट कर सकते हैं। चाहे आप एडसेंस लोडिंग कर रहे हैं या एड्सटेरा लोडिंग कर रहे हैं, ठीक है, या कोई भी अदर आपका जो एड नेटवर्क है उस पर आपको लोडिंग करनी है तो आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। उसके अलावा भी अगर आपको कोई भी वेब स्क्रैपिंग, कोई भी वेब स्क्रैपिंग आपको करनी है तो आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। सेम फिर प्रोसेस है, ठीक है, आप न्यू प्रोफाइल क्रिएट करेंगे और अपना ये सारे ऑप्शंस आपको फॉलो करने हैं और आप इस तरह से यहाँ पे जाके कॉन्फ़िगर कर सकते हैं सारी चीज़ें। तो ये वीडियो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो आप इसको लाइक और share करना ना भूलें गाइज। साथ ही साथ आप मेरे चैनल को भी subscribe कर सकते हैं ताकि इस तरह की यूजफुल वीडियो आप तक पहुंचती रहे timely. Thank you so much guys.